Hello everyone, welcome back to my YouTube channel VIP Topper Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है विभाषा और बोली में अंतर। ये क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में तीन या चार नंबर में हर एक दो साल में पूछा जाता है। तो अगर आप इस क्वेश्चन में पूरे नंबर चाहते हैं तो आज का वीडियो पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं विभाषा और बोली में अंतर। इसे शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर अंत तक ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। विभाषा और बोली में अंतर। पहला पॉइंट आप लिखेंगे, विभाषा में साहित्य होता है, जबकि बोली में प्रायः साहित्य का अभाव रहता है। सेकेंड पॉइंट है, विभाषा विस्तृत क्षेत्र में बोली जाती है, जबकि बोली का क्षेत्र सीमित होता है। थर्ड पॉइंट है, विभाषा शिक्षा का माध्यम हो सकती है, जबकि बोली शिक्षा का माध्यम नहीं हो सकती। फोर्थ है, विभाषा को राज्य भाषा की मान्यता प्राप्त हो सकती है, जबकि बोली को नहीं। फिफ्थ है, विभाषा प्रादेशिक भाषा हो सकती है, जबकि बोली स्थानीय भाषा होती है। और लास्ट पॉइंट है, विभाषा का व्यवहार लिखित एवं मौखिक दोनों रूपों में होता है, जबकि बोली का व्यवहार मौखिक होता है। तो इस तरीके से अगर आप छह पॉइंट लिखते हैं अंतर में तो आपको पूरे नंबर ज़रूर मिलेंगे। तो जाते जाते आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।